Hello everyone welcome to our channel MP board English medium. So guys MP board के बच्चे काफ़ी ज़्यादा निराश है उनके क्लास ट्वेल्थ के रिजल्ट से और होना भी चाहिए क्योंकि Mp board ने बहुत ही बेकार इस बार रिजल्ट दिया है उनका। इस बेकार रिजल्ट के कारण बच्चों को काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ों को सहन करना पड़ रहा है। मैं यहाँ पे आपको कुछ पॉइंट्स बता रहा हूँ जहाँ जहाँ पे बच्चों को उनके कम मार्क्स के कारण सेक्रीफाइसेस करना पड़ रहा है। पहला पॉइंट ये आता है, कई सारे बच्चों का सपना था कि उन्हें पच्चीस हज़ार रुपये चाहिए, कम परसेंट के कारण बच्चे उसमें क्वालिफाई नहीं हो पाए। दूसरा आता है, बहुत सारी योजनाएं होती है जैसे मेधावी छात्र योजना हो गई और इस तरह की जितनी भी Mp board योजना जो है बच्चों के लिए लागू करता है, कम परसेंट के कारण बच्चे उसमें क्वालिफाई नहीं हो रहे। मेधावी का भी एक क्राइटेरिया होता है कि सेवेंटी परसेंट आप लोगों को मिलना चाहिए, बट कई बच्चे जो नीट और जेई की तैयारी कर रहे थे उनके सेवेंटी परसेंट से कम परसेंट बने। बच्चों ने पहले तो ऐसा सोचा था कि अच्छे परसेंट बोर्ड में बनाएंगे, फिर मेधावी लगा करके अपनी जो पढ़ाई है वो मुफ्त में करेंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट इस योजना का लाभ उठाएंगे, बट कम परसेंट के चलते बच्चे उसका भी फ़ायदा नहीं उठा पा रहे हैं। कई बच्चे ऐसे हैं जो नीट की तैयारी कर रहे थे, जेई की तैयारी कर रहे थे। फॉर एग्जांपल नीट वाले बच्चों को अगर किसी भी मेडिकल कॉलेज में एडमिशन चाहिए तो उनका पीसीबी का परसेंट एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, बट कई बच्चे कम परसेंट के चलते उस क्राइटेरिया को भी फुलफिल नहीं कर पा रहे। और ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पे इन कम परसेंट के कारण बच्चों को सेक्रीफाई करना पड़ रहा है। तो बच्चों का मेरे पास कमेंट आ रहा था कि भैया अब हम ऐसी कंडीशन में क्या कर सकते हैं। मैं कई ऐसे बच्चों को जानता हूँ, बहुत क्लोज़ है मेरे से, मैं ऐसे बच्चों को जानता हूँ कि जो इस कम परसेंट के चलते ड्रॉप लेने का सोच रहे हैं कि भैया हम एक और बार ट्वेल्थ दे देते हैं क्योंकि इतने कम परसेंट को लेकर के हम हमारे जीवन में आगे क्या करेंगे। तो देखो गाइस, ये जो परसेंटेज होता है ये हमारा कहीं ना कहीं तो काम आता है गाइस, ऐसा नहीं है कि आप लोगों को किसी काम में नहीं आने वाला। जैसे नीट वाले बच्चे जानते होंगे, जेई वाले बच्चे जानते होंगे कि क्लास ट्वेल्थ का भी कुछ क्राइटेरिया होता है, अगर आप फुलफिल नहीं है तो आप लोगों को आगे इंटरव्यूज़ में, जॉब्स में भी ये चीज़ दिक्कत करती है। तो बच्चे जो ड्रॉप ले रहे हैं, मैं आप लोगों के साथ हूँ। देखो गाइस, अपन को अपना करियर बचाना है तो कुछ तो बड़ा स्टेप लेना ही पड़ेगा। और रही बात यहाँ पे Mp board की, तो Mp board आप लोगों के सामने दो ऑप्शन पुट करता है। पहले आप कॉपी मंगा सकते हो या फिर आप रिटोटलिंग करा सकते हो, पर दोनों एकदम यूजलेस ऑप्शन रहते हैं मेरे हिसाब से। अगर आप कॉपी मंगा करके देखते हैं और कॉन्फिडेंस है आप में इतना कि आप लोगों के नंबर बेफिजूल में काटे गए हैं जबकि आप लोगों के नंबर इतने नहीं काटे जाना चाहिए, तो आप Mp board पर केस कर सकते हो ताकि आप अपना साल बचा सको। बट ये प्रक्रिया काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाती है, तो बच्चे काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हैं और काफ़ी ज़्यादा सेक्रीफाइस कर रहे हैं अपने इस ख़राब रिजल्ट के चलते। और मैं Mp board से अपील करना चाहूँगा कि इस तरह की गलतियाँ Mp board बार बार ना करे, क्योंकि एक बच्चा अगर जेई के लिए ड्रॉप ले रहा है तो उसका एक साल ड्रॉप लेने में चला जाता है और उसकी एक ज़िंदगी का एक बहुमूल्य साल पूरा पढ़ने में निकल जाता है, जबकि अगर उनका रिजल्ट अच्छा होता तो वो इसी साल क्वालिफाई कर जाता। तो ये सारी जो दिक्कतें थे वो मैं आप लोगों तक शेयर करना चाहता था। आप लोगों का, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या सॉल्यूशन होना चाहिए इसका मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। जो भी सॉल्यूशन आता है मैं आप लोगों के साथ ज़रूर से शेयर करूँगा। Thank you for watching this video. मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।